नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक की प्रमुख खबरों को। कांग्रेस नेता अभिषेक मनु सिंघवी ने बिहार सरकार द्वारा जाति जनगणना के निष्कर्ष जारी करने के बाद शुरू हुई जितनी आबादी उतना हक पर चल रही बहस पर चुटकी ली है। सिंघवी ने इस बात पर जोर दिया है कि जनसंख्या के आधार पर अधिकारों की वकालत करने वालों को परिणामों पर विचार करना चाहिए, क्योंकि इससे बहुसंख्यकवाद को बढ़ावा मिल सकता है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने जितनी आबादी उतना हक का समर्थन किया। भारत और कनाडा के संबंध तनाव एवं द्वंद्व की जिस अवस्था में है, उस प्रकार की परिस्थितियां द्विपक्षीय संबंधों में पैदा होने के उदाहरण शायद ही होंगे। पूरे मामले के मुख्य चार पहलू हैं। पहला, तात्कालिक रूप से कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो द्वारा अपनी संसद हाउस ऑफ कॉमन्स में और फिर उसके बाहर लगातार यह आरोप लगाना है कि हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में भारतीय एजेंट की भूमिका थी। दूसरा, इससे जुड़ा महत्वपूर्ण पहलू है भारत की प्रतिक्रिया। तीसरा पहलू है अंतर्राष्ट्रीय प्रतिक्रियाएं और चौथा, इस पूरे मामले के भविष्य की दिशा और दशा। तेलंगाना के निजामाबाद में पीएम मोदी ने एक विशाल जनसभा में अपने संबोधन की शुरुआत भारत माता की जय के नारे के साथ की। इसी दौरान उन्हें एक बच्ची हाथ में तिरंगा लिए हुए नजर आई। सभा में शामिल लोगों ने भारत माता बनी उस बच्ची को गोद में उठा रखा था। उस पर नजर पड़ते ही पीएम मोदी ने शाबाशी दी। पीएम ने कहा, मैं मेरा भाषण शुरू करने से पहले ये नन्ही सी गुड़िया जो भारत माँ का रूप लेकर आई है, मेरी तरफ से बहुत बहुत अभिनंदन बेटा, शाबाश। मंगलवार को भारतीय रेलवे ने ट्रेनों की नई समय सारणी को जारी किया है। एक अक्टूबर से प्रभावी नई समय सारणी तहत चौहत्तर वंदे भारत और सत्तर अन्य ट्रेनों का संचालन किया जा रहा। मंत्रालय द्वारा जारी बयान में कहा गया है कि नए टाइम टेबल में बदलाव यात्रियों को आरामदायक यात्रा का अनुभव देने के लिए किया गया है। वंदे भारत ट्रेनों की चौहत्तर सेवाओं और सत्तर अन्य ट्रेन सेवाओं को शामिल किया गया है। नब्बे ट्रेन सेवाओं को अन्य गंतव्यों तक बढ़ाया गया है। बाईस ट्रेनों को सुपरफास्ट श्रेणी की ट्रेनों में बदलकर उनकी गति बढ़ाई गई है। वहीं रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए स्लीपर वंदे भारत की कॉन्सेप्ट ट्रेन की फोटो साझा की। एक दशमलव सात छह लाख करोड़ रुपए की वैल्यूएशन वाले Godrej ग्रुप की शुरुआत अठारह सौ संतानवे में हुई थी। अब इस एक सौ छब्बीस साल पुराने बिजनेस ग्रुप पर बंटवारे की तलवार लटक रही है। Godrej ग्रुप की शुरुआत ताले बेचने से हुई थी। इसी ग्रुप ने अठारह सौ संतानवे में भारत का पहला लीवर टेक्नोलॉजी वाला बनाया था। उस समय मुंबई में अपराध बढ़ रहा था। लोगों की जान माल की सेफ्टी के मद्देनजर Godrej ने शुरू में खास ताले बनाना शुरू किया। ग्रुप की शुरुआत दो भाइयों अर्दशीर Godrej और पिरजोसा बुर्जोरजी Godrej ने की थी। समय के साथ ग्रुप ने कई सेक्टरों में कामयाबी हासिल की, मगर अब इस ग्रुप का बंटवारा हो सकता है। एक आश्चर्यजनक कदम में फेसबुक ने अपने लोकप्रिय सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक और इंस्टाग्राम के उपयोगकर्ताओं के लिए एक नई मासिक सदस्यता योजना पेश की है। इस महीने से इन प्लेटफॉर्म्स तक पहुंचने के लिए यूजर्स को एक हजार छह सौ पैंसठ रुपए का मासिक शुल्क देना होगा। इस घोषणा ने ऑनलाइन समुदाय को स्तब्ध कर दिया है, जिससे इस नए मूल्य निर्धारण मॉडल के निहितार्थों के बारे में सवाल और चिंताएं पैदा हो गई है। माइक्रोसॉफ्ट सीईओ सत्य नडेला ने गूगल को लेकर खरी खरी सुनाई है। हाल ही में वाशिंगटन डीसी की एक अदालत में गूगल के खिलाफ मुकदमा दायर किया गया है, जिसमें गूगल को डिफॉल्ट सर्च इंजन बनने के लिए कई गंभीर आरोपों का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही गूगल की सुनवाई में माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्य नडेला ने गवाही दी और उन्होंने आरोप लगाया कि गूगल की इस हरकत की वजह से माइक्रोसॉफ्ट के सर्च इंजन विंग को काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है।
बिहार के मुख्यमंत्री Ntish kumar ने मंगलवार को पटना में सर्वदलीय बैठक में नौ प्रमुख दलों के प्रतिनिधियों का वाम दलों सहित महागठबंधन के प्रमुख घटक दलों के साथ जाति सर्वेक्षण रिपोर्ट के तहत एकत्र आंकड़ों के आधार पर सभी वर्गों के उत्थान के लिए काम करने का आश्वासन दिया। कमजोर और वंचित वर्ग के लिए कोटा बढ़ाने की वकालत करते हुए विपक्षी भाजपा ने जाति सर्वेक्षण को जल्दबाजी में की गई कवायद बताया है। भारत और पाकिस्तान ने राजनीतिक तनाव के चलते पिछले काफी समय से कोई द्विपक्षीय क्रिकेट सीरीज नहीं खेली है। दोनों टीमें पिछले एक दशक से केवल आईसीसी टूर्नामेंटों में ही एक दूसरे के खिलाफ खेलती हैं, लेकिन अब भारत के साथ बेहतर रिश्ते बनाने के लिए पाकिस्तान ने एक बड़ा दांव खेला है। पीसीबी ने भारत और पाकिस्तान के बीच फिर से द्विपक्षीय सीरीज शुरू करने का प्रस्ताव दिया है। पीसीबी चीफ जका अशरफ ने इसके लिए दोनों देशों के बीच गांधी जिन्ना ट्रॉफी का प्रस्ताव बीसीसीआई को दिया है। भारत सरकार की ओर से गैर बासमती चावल के निर्यात पर बैन लगाने के बाद से दुनिया के कई देशों की दिक्कतें बढ़ गई हैं। अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों के बाद मलेशिया भी चावल की कम आपूर्ति और बढ़ी हुई कीमत से जूझ रहा है। मलेशिया की सरकार ने भारत सरकार के इस बैन को हटाने की अपील की है। घरेलू आपूर्ति को बढ़ावा देने और खुदरा कीमतों को नियंत्रण में रखने के लिए केंद्र की मोदी सरकार ने जुलाई दो हज़ार तेईस में गैर बासमती चावल के निर्यात पर रोक लगा दी थी। भारत कनाडा विवाद इन दिनों वैश्विक स्तर पर सुर्खियों में है। इस बीच अमेरिका ने एक बार फिर भारत कनाडा विवाद पर टिप्पणी की है। इसके अलावा अमेरिका ने न्यूज क्लिक मुद्दे पर भी बात की है। अमेरिका के विदेश विभाग के प्रधान उप प्रवक्ता वेदांत पटेल ने कहा कि अमेरिका कनाडाई प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो द्वारा लगाए गए आरोपों के प्रति गहराई से चिंतित है। हम कनाडाई सहयोगियों के साथ नियमित संपर्क में हैं। मामले में सबसे महत्वपूर्ण है कि कनाडा की जाँच आगे बढ़े, आरोपियों को कटघरे में पेश करना चाहिए। पड़ोसी देश पाकिस्तान में एक के बाद एक आतंकियों की हत्याओं का सिलसिला जारी है। इसी कड़ी में सोमवार को कराची में लश्कर ए तैयबा के प्रमुख हाफिज सईद का करीबी मुफ्ती कसार फारूक भी मारा गया। बाइक पर आए अज्ञात हमलावरों ने गोलियों से भूनकर उनकी हत्या कर दी। इस घटना के बाद से भारत में छब्बीस से ग्यारह आतंकी हमलों का मास्टरमाइंड हाफिज सईद भी डरा हुआ है। लश्कर ए तैयबा संगठन के भीतर भी डर का माहौल है। कुछ दिनों पहले यह खबर भी आई थी कि नकाबपोश लोग पाक अधिकृत कश्मीर में हाफिज के बेटे को एक गाड़ी में बैठाकर साथ ले गए। इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म Whatsapp ने घोषणा कर जानकारी दी है कि कंपनी ने अगस्त महीने में भारत में चौहत्तर लाख से अधिक अकाउंट पर प्रतिबंध लगा दिया है। कंपनी ने कहा कि प्लेटफॉर्म पर दुरुपयोग से निपटने और IT नियम 2021 के अनुपालन के लिए इन अकाउंट पर प्रतिबंध लगाया गया है। बता दें कि इससे पहले कंपनी ने करीब पैंसठ लाख अकाउंट्स को बैन किया था। उद्योगपति अनिल अग्रवाल का वेदांता समूह इस समय भारी कर्ज के बोझ से लदा है। अगर आम आदमी की भाषा में समझे तो वेदांता ग्रुप सिर से पांव तक कर्ज में डूबा है। ऐसे में अब समूह अब अपने कुछ कारोबार बेचने को मजबूर है। हाल में एक इंटरव्यू के दौरान अनिल अग्रवाल ने बताया कि अगले साल तक वेदांता अपने स्टील कारोबार को पूरा बेच देगी। इतना ही नहीं, वेदांता समूह अपने अलग अलग बिजनेस के डीमर्जर को भी प्लान बना रहा है ताकि अलग अलग कारोबार की वैल्यू को अनलॉक किया जा सके। बिहार जातीय गणना रिपोर्ट जारी होने के अगले दिन ही ट्रांसजेंडर समुदाय ने रिपोर्ट पर ही सवाल खड़े कर दिए हैं। थर्ड जेंडर का समर्थन करने वाली सामाजिक कार्यकर्ता रेशमा प्रसाद ने कहा कि हमें सरकारी नौकरी से लेकर पंचायत चुनाव तक में फीसदी का एक फीसदी का आरक्षण मिलना चाहिए। साथ ही रिपोर्ट पर कहा कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार जब ट्रांसजेंडर समुदाय की संख्या बयालीस हजार थी तो राज्य सरकार हमारी गिनती आठ सौ पच्चीस कैसे कर सकती है। मुझे आश्चर्य है कि बिहार सरकार ने जाति सर्वेक्षण के आंकड़ों को कैसे अंतिम रूप दे दिया।
चालू सीजन में चीनी का उत्पादन घटने की वजह से दाम ऊंचे ही रहने का अनुमान लगाया जा रहा है। यही नहीं, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चीनी के दामों में तेजी जारी है। ऐसे में भारत से चीनी निर्यात बढ़ने की संभावनाएं भी घट रही हैं। इकरा की रिसर्च रिपोर्ट के मुताबिक अप्रैल जुलाई 2023 के बीच घरेलू चीनी के दाम छत्तीस रुपए प्रति किलो हुआ करते थे। ये अगस्त से सितंबर 2023 के दौरान सैंतीस से उनतालीस रुपए प्रति किलो तक हो गई है। इसके पीछे मांग में तेजी और आपूर्ति में कमजोरी को वजह माना जा रहा है। कैसे भी इसको आने वाले दिनों में बढ़ने की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता है। विदेश मंत्रालय ने पासपोर्ट बनवाने का तरीका पहले से बहुत आसान कर दिया है। लोग थोड़े से जागरूक होकर सुविधाजनक ढंग से पासपोर्ट बनवा सकते हैं और बार बार की भागदौड़ी से बच सकते हैं। लोगों को भ्रम है कि डिजी लॉकर के डॉक्यूमेंट पासपोर्ट कार्यालय में मान्य नहीं होते हैं। हाँ, आवेदक डिजी लॉकर के डॉक्यूमेंट कार्यालय में दिखाने के लिए जो प्रक्रिया अपनाते हैं उसी तरह मान्य नहीं होते हैं। अगर आवेदक आवेदन के समय डिजी लॉकर का विकल्प अपनाता है तो डिजी लॉकर का लिंक आवेदन के साथ पासपोर्ट कार्यालय में जाता है। उन स्थितियों में पासपोर्ट कार्यालय में डिजी लॉकर के डॉक्यूमेंट मान्य होंगे। न्यूज क्लिक से जुड़े पत्रकारों पर छापेमारी को लेकर कांग्रेस सहित तमाम विपक्षी दलों की तरफ से आलोचनाओं का सामना कर रही भाजपा ने आक्रामक अंदाज में पलटवार करते हुए न केवल कांग्रेस और न्यूज क्लिक के चीन के साथ कनेक्शन पर सवाल खड़ा किया है, बल्कि सीधा नाम लिए बिना गांधी परिवार पर बड़ा आरोप लगाते हुए उन्हें चाइनीज गांधी तक बता डाला है। भाजपा ने इसे लेकर बाकायदा अभियान चलाते हुए पार्टी के आधिकारिक सोशल मीडिया अकाउंट से पोस्ट कर इंडियन नेशनल कांग्रेस और न्यूज क्लिक के साथ चीन के कनेक्शन को लेकर सवाल उठाते हुए लिखा है चाइनीज गांधी। भारत में 5 अक्टूबर से आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 की शुरुआत हो रही है। टूर्नामेंट को सिर्फ शुरू होने में सिर्फ एक दिन बाकी है और इससे पहले इस टूर्नामेंट में हिस्सा ले रहे एक देश से बुरी खबर सामने आई है। लाखों लोगों को वर्ल्ड कप के मैच देखने में परेशानी होने वाली है। जी हां, साउथ अफ्रीका में लाखों लोग फ्री में वर्ल्ड कप 2023 नहीं देख पाएंगे। इस बात की पुष्टि एसएबीसी ने कर दी है, क्योंकि उनकी डील डीएसटीवी के साथ नहीं हुई है। बॉलीवुड के शहंशाह अमिताभ बच्चन त्योहारी सीजन के मद्देनजर ऑनलाइन रिटेल पोर्टल फ्लिपकार्ट के लिए एक किए गए एक विज्ञापन को लेकर विवादों में फंस गए हैं और ट्रेडर्स एसोसिएशन ने उनके इस विज्ञापन पर कड़ी आपत्ति जाहिर की। Confederation of all India traders इस विज्ञापन को लेकर बिग बी और फ्लिपकार्ट की कड़ी आलोचना करते हुए उपभोक्ता मंत्रालय के केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण की अध्यक्ष निधि खरे के पास शिकायत भी दर्ज कराई है। पिछले दो दशकों के दौरान अमीरों की संपत्ति चार गुना ज्यादा तेजी से बढ़ी है, जबकि गरीबों के पास घट रही है। शोधकर्ताओं ने इन हालातों को बेहद गंभीर और चिंताजनक बताया है। Australian council of social service और न्यू साउथ वेल्स यूनिवर्सिटी के संयुक्त अध्ययन में इसका खुलासा हुआ है। शोध में सामने आया कि भारत में अरबपतियों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। 2020 में जहां 102 अरबपति थे, वहीं 2022 में बढ़कर एक सौ छियासठ हो गए हैं। चीन के हांगझाओ में जारी 19वीं एशियन गेम्स में भारत लगातार अपने पदकों की संख्या को बढ़ा रहा है। भारत ने एशियन गेम्स 2023 के 10वें दिन 9 मेडल हासिल किए। भारत ने मंगलवार को 2 गोल्ड, 2 सिल्वर के अलावा 5 ब्रॉन्ज पर कब्जा जमाया। भारत के कुल उनहत्तर मेडल हो गए हैं और अब इतिहास रचने की दहलीज पर है। भारत अगर 2 मेडल और जीत लेता है तो वह उसका एशियन गेम्स के एक संस्करण में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन होगा। भारत का फिलहाल सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन 70 मेडल का है, जो उसने जकार्ता में आयोजित एशियन गेम्स 2018 में किया था।
पिछले कुछ दिनों में हुई दो घटनाओं के संबंध में पांच कुकी जोमी व्यक्तियों की गिरफ्तारी के विरोध में सोमवार से मणिपुर के चुराचांदपुर जिले में अनिश्चितकालीन बंद शुरू हो गया है। बंद की शुरुआत इंडिजिनस ट्राइबल लीडर्स फोरम ने की, जिसने गिरफ्तारियों को केंद्रीय जांच एजेंसियों को चयनात्मक जल्दबाजी बताया। टेलीग्राफ ने बताया कि शनिवार से सीबीआई और एनआईए द्वारा सात लोगों की चुराचांदपुर जिले में गिरफ्तारी हुई है। दिल्ली के कथित शराब घोटाले में ईडी ने मनीष सिसोदिया के बाद मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के एक और करीबी संजय सिंह पर शिकंजा कस दिया है। केंद्रीय जांच एजेंसी ने बुधवार सुबह संजय सिंह के आवास पर छापेमारी की। ईडी की कार्रवाई पर आप भड़क गई और उसने इसे मोदी अडानी के खिलाफ बोलने का नतीजा बताया है। वहीं छापेमारी के दौरान आवास में मौजूद उनके पिता ने इसे तानाशाही करार दिया। हालांकि उन्होंने यह भी कहा कि ईडी अपना काम कर रही है और वो सहयोग करेंगे। चीनी फंडिंग से न्यूज क्लिक पोर्टल चलाने के आरोपी प्रबीर पुरकायस्थ और अमित चक्रवर्ती को सात दिनों की पुलिस रिमांड पर भेज दिया गया है। इन लोगों के खिलाफ यूएपीए के तहत केस दर्ज किया गया है। इन पर चीनी फंडिंग से काम करने और देश की एकता एवं अखंडता को खतरा पहुंचाने का आरोप है। इस मामले में दिल्ली पुलिस ने सैंतीस पुरुष संदिग्धों और नौ महिलाओं से पूछताछ की थी। इसके अलावा कई लोगों के मोबाइल, लैपटॉप आदि सीज कर लिए थे। फिलहाल इन डिवाइसेस की जाँच की जा रही है और पुलिस का कहना है कि इससे कुछ सबूत मिल सकते हैं। कांगड़ा जिले के धर्मशाला में सरकारी कार्यालय की दीवार पर खालिस्तानियों के समर्थन में बातें लिखी गई थी। सरकारी कार्यालय की दीवार पर खालिस्तानी भित्ति चित्र देखे जाने के बाद यहां हड़कंप मच गया है। धर्मशाला पुलिस ने इस बात की पुष्टि भी कर दी है। पुलिस ने इस मामले में तुरंत एक्शन लिया है। पुलिस ने दीवारों को पेंट कराकर स्लोगन मिटा दिया है। फिलहाल पुलिस इस मामले की जाँच कर रही है। बिहार में कांस्टेबल भर्ती परीक्षा का पेपर लीक होने के कारण पूरी परीक्षा को ही रद्द कर दिया गया है। सरकार के इस फैसले को लेकर आरसीपी सिंह ने कहा कि किसी भी परीक्षा का पेपर लीक होना मुख्यमंत्री Ntish kumar के लिए शर्म की बात है। Ntish kumar न सिर्फ बिहार के मुख्यमंत्री है बल्कि बिहार के गृह मंत्री भी है। ऐसे में पुलिस विभाग की परीक्षा का पेपर लीक होना उनके लिए काफी शर्मिंदगी की बात है। बिहार के तेईस हजार से अधिक बेरोजगार बच्चों को नौकरी मिलने वाली थी। बेरोजगार बच्चे सालों भर तैयारी करते हैं और बाद में परीक्षा रद्द हो जाती है। आखिर राज्य सरकार की क्या व्यवस्था है कि परीक्षा का पेपर लीक हो जाता है। बिहार में डेंगू के बढ़ते मरीजों ने लोगों की चिंता बढ़ा दी है। राज्य में डेंगू पीड़ित पंद्रह माह की बच्ची समेत दो की मौत हो गई है। राज्य में डेंगू का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है। राजधानी पटना में 24 घंटे के अंदर डेंगू के 60 नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही जिले में इनकी संख्या 2323 तक पहुंच गई है। राज्य में पिछले 24 घंटे के दौरान डेंगू के एक सौ निन्यानवे मरीज मिले हैं। इसके साथ ही राज्य में डेंगू के मरीजों की संख्या सात हजार के पार हो गई है। राज्य में इस वर्ष अब तक डेंगू के सात हजार नवासी मरीज मिल चुके हैं। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जब वेटिकन सिटी गए तो उनके साथ श्रद्धा नाम की महिला भी थी। खबरें सामने आने के बाद सीएम पटनायक से जुड़े कई सवाल पूछे जाने लगे। अटकलों पर विराम लगाते हुए नवीन पटनायक ने श्रद्धा पर बयान दिया है। उन्होंने कहा कि उनकी दिवंगत बहन गीता मेहता ने श्रद्धा को उनकी सेहत का ध्यान रखने के लिए भेजा था। उन्होंने कहा कि उनकी दिवंगत बहन गीता मेहता ने श्रद्धा को उनकी सेहत का ध्यान रखने के लिए भेजा था। कुरियर सेवाएं देने वाली company Blue Dart Express Limited ने नए साल यानी एक जनवरी से अपनी सामान भेजने की दरों में नौ दशमलव छह प्रतिशत तक की बढ़ोतरी करने की घोषणा की है। कंपनी ने बयान में कहा है कि शुल्क दरों में यह बढ़ोतरी भेजे जाने वाली कुरियर के आकार प्रकार पर निर्भर करेगी। हालांकि डीएचएल समूह के स्वामित्व वाली कंपनी ने कहा है कि शुल्क वृद्धि का असर अक्टूबर से दिसंबर तक भेजे जाने वाले कुरियर पर नहीं पड़ेगा।
हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुनू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, मोहम्मद सकीर हुसैन, दीपक कुमार, अनवर करीम खान, नौसद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र के अस्पतालों में डेंगू से पीड़ित मरीजों के लिए क्या क्या सुविधा मुहैया कराई गई है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।